हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम यूनिक तरीके की बालूशाही की रेसिपी। तो दोस्तों, बालूशाही तो आपने काफ़ी बार बनाई होगी, खाई होगी, मार्केट से भी लेकर आए होंगे, मगर आज जो हम बालूशाही बनाएंगे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, एकदम रसीली, एकदम लच्छेदार हमारी बालूशाही बनेगी। तो एकदम नई रेसिपी है दोस्तों, आप इसे देखते ही तुरंत बनाओगे और जिसे भी खिला दिए ना यकीन ही नहीं होगे कि ये बालूशाही आपने घर पे बनाई है। देखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में कई गुना ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बनाते हैं। बालूशाही बनाने के लिए सबसे पहले दो कटोरी जितना लेंगे मैदा। आप चाहे तो ये रेसिपी है जो गेहूं के आटे से भी बना सकते हो, आसानी से बन जाएगी। तो मैं आज ये मैदे से बना रही हूँ। दो चुटकी जितना हम मीठा सोडा डालेंगे, जो बेकिंग सोडा होता है ना वही। तो बेकिंग सोडे से क्या होता है, हमारी बालूशाही ना बहुत ही अच्छे से फूलेगी। तो आप यहाँ पे बेकिंग सोडा या फिर बेकिंग पाउडर ऐड कर सकते हो। तो ज़्यादा नहीं, आपको दो चुटकी जितना ही डालना है। और मीठे को मीठा बनाने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे एक चुटकी जितना नमक। तो जब भी कोई मीठी चीज़ बनाए उसमें एक चुटकी जितना नमक ऐड कर देते हैं ना तो उसका टेस्ट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। तो आप एक चुटकी जितना नमक ऐड कर दीजिए। और इसे खस्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधी कटोरी जितना लिया है घी। घी को मैंने मेल्ट कर लिया, तो आपको घी को मेल्ट करके ही डालना है। तो यहाँ पे आप बालूशाही बनाए ना तो आप घी यूज़ कीजिए, तेल ना यूज़ कीजिए। तेल से क्या होगा, आपकी जो बालूशाही है ना वो कुरकुरी बनेगी, फिर खस्ता नहीं बनेगी। तो आपको पता है बालूशाही होती है वो खस्ता होती है, तो खस्ता के लिए आपको यहाँ पे घी को गर्म करके डाल लेना है। तो दो कटोरी मैदे में आधी कटोरी जितना घी यहाँ पे लगेगा। अच्छे से मिक्स करेंगे, ये देख सकते हो मुट्ठी बहुत ही अच्छे से बन रही है, इसका मतलब परफेक्ट है। तो जो मैंने नाप बताया उसी नाप से आप है जो इसमें ऐड कर लीजिए। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका है जो आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पे एक ज़रूरी टिप बताती हूँ दोस्तों, तो आपको इस आटे को ना गूंथना नहीं है, सिर्फ आपको इस आटे को इकट्ठा करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए बस इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से इसे गूंथिए। ज़्यादा हम मलमल के इसको गूंथेंगे ना तो बाद में जब हम बालूशाही को फ्राई करेंगे ना तो इसके लच्छे हैं वो खिलेंगे नहीं। तो आज तो हम लच्छा बालूशाही बना रहे हैं, वैसे आप नॉर्मल बालूशाही बनाएं तो भी ये ट्रिक है जो फॉलो करें तो आपकी बालूशाही अंदर से बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेगी और साथ में बहुत ही ज़्यादा अच्छे से लच्छे खिलेंगे। और ये देख सकते हो आटे को मैंने अच्छे से इकट्ठा कर लिया है, तो अंदर से देख सकते हो कुछ इस तरीके का ये आटा होना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, इस आटे को ना बस ऐसे ही समेट के और ढक के और इस आटे को लगभग 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे ताकि आटा है जो अच्छे से सेट हो जाए। तो बस इस तरीके से हल्के हाथ से आटा आपको गूंथना है। तो चलिए अब हम इसके लिए चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ा सा इस तरीके से बाउल ले लेंगे। तो बाउल आपको थोड़ा सा ना ऊंचाई वाला लेना है, कोई भी बर्तन ले लीजिए। और इसमें हम यहाँ पे डालेंगे डेढ़ कटोरी जितनी चीनी। तो दो कटोरी हमने मैदा लिया है, उसी कटोरी से डेढ़ कटोरी जितनी चीनी और डेढ़ कटोरी चीनी के लिए एक कटोरी जितना हमें यहाँ पे पानी डालना है। तो जैसे हम गुलाब जामुन की चाशनी बनाते हैं ना, उससे आपको ये चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी रखनी है, मगर एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। तो डेढ़ कटोरी चीनी के लिए एक कटोरी जितना पानी डाल दीजिए और फ्लेवर के लिए दो हरी इलायची खोल के डाल देंगे।
और बालूशाही को और भी खूबसूरत बनाने के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा येलो फ़ूड कलर डाल रही हूँ। आप यहाँ पे ऑरेंज फ़ूड कलर डाल सकते हो या फिर स्किप भी कर सकते हो। तो कलर डालने से ना हमारी मिठाई दिखने में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है, मैं इसीलिए डाल रही हूँ। तो कलर पहले मुझे थोड़ा लगा तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा और ऐड कर दिया है और बस अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। तो चलाते हुए चीनी को है जो मेल्ट कर लेंगे और बस आपको चाशनी इतनी पकानी है कि इसमें उबाल आ जाए और चीनी सारी है जो घुल जाए। तो ज़्यादा हमें इसकी तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी घुल जाए और उसके बाद में एक या दो मिनट के लिए आपको इस तरीके से पका लेनी है मीडियम आंच पे। और ये हमारी चाशनी बनकर तैयार हो गई है। तो आपको इस तरीके से चेक करनी है, थोड़ी सी चम्मच में चाशनी को निकालना है और इस तरीके से उंगली अंगूठे के बीच में चिपका के देखनी है। ये देख सकते हो चिपचिपी है चाशनी, थोड़ी सी गाढ़ी है गुलाब जामुन से और मगर तार नहीं बन रहा है। आपको ऐसी ही चाशनी बनानी है। तो चाशनी हमारी तैयार है। अब हम इसे ढक के साइड में रख देंगे ताकि चाशनी हमारी ठंडी ना हो, क्योंकि हमें इसे गुनगुनी रखनी है। अगर ठंडी हो जाएगी तो बाद में हम गर्म कर लेंगे। अब हम यहाँ पे एक कटोरी लेंगे, इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना मैदा और साथ में हम पानी डालकर इसका एक घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो इस घोल की हमें बाद में ज़रूरत लगेगी, तो आगे मैं आपको बताऊंगी कि इससे हम क्या करने वाले हैं। तो आपको यहाँ पे घी नहीं ऐड करना है, कई बार हम घी ऐड करते हैं, तो इसमें आपको पानी डालकर बस इसको घोल लेना है। मैदे की जगह आप आटे का भी घोल बना सकते हो इस तरीके से। तो चलिए इसे रखते हैं साइड में और अब हम आटे को चेक कर लेते हैं। तो आटे ने भी अच्छा सा रेस्ट कर लिया है। तो जब भी आप इस तरीके से आटा रखें ना तो 10 से 15 मिनट के लिए ढक के आटे को ज़रूर रखें। आटा गूंथने के बाद में अच्छे से ये सेट हो जाता है। बस हल्के हाथ से इसे गूंथना है, ज़्यादा दबाते हुए आटे को नहीं गूंथेंगे। और अब हम इसको एक पेड़ा बना लेंगे। तो नॉर्मली हम रोटी बनाते हैं ना, उससे थोड़ा सा मैंने यहाँ पे बड़ा लिया है पेड़ा और इसकी एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे। तो ज़्यादा बड़ी नहीं, बस नॉर्मली हमें रोटी बनानी है। तो रोटी बनाते वक्त इसके किनारे फटेंगे तो उसकी आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है, क्योंकि हमने आटा अच्छे से गूंथा नहीं है तो ये किनारे इसके फटेंगे ही, क्योंकि बाद में हम इसे एकदम क्लीन कर लेंगे। तो अच्छे से पहले हम रोटी बेल लेंगे। तो रोटी हमें थोड़ी सी ना मोटी बेलनी है, जिस तरीके से हम नॉर्मली रोटी बेलते हैं ना उससे थोड़ी सी हमें मोटी रखनी है इस तरीके से। तो रोटी ये बेल लिए। अब हम एक ढक्कन या फिर कोई इस तरीके की बड़ी सी कटोरी ले लीजिए आप और उससे एक बड़ी सी रोटी काट लीजिए। तो रोटी आपको छोटी नहीं कट करनी है, थोड़ी सी बड़ी ही रोटी इस साइज़ की हमें चाहिए, ये देख सकते हो। तो नॉर्मली हम रोटी बनाते हैं ना उससे थोड़ी सी बड़ी रोटी ली है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से पहले हम इसके दो पीस कर लेंगे बराबर में, फिर इसके चार पीस कर लेंगे इस तरीके से, और फिर हम इस तरीके से तिरछा कट करके और हम इसके छः पीस कट कर लेंगे। और फिर इस तरीके से तिरछा कट करेंगे तो ये आठ पीस हम इस तरीके से कट कर लेंगे। तो हमें इस तरीके से आठ पीस इसके बना लेने हैं। तो एकदम बराबर बराबर है जो आपको इस तरीके से ये पीस कट करने हैं। छोटे बड़े होंगे तो फिर आपकी लेयर है जो आगे पीछे हो जाएगी। तो आप इस तरीके से बराबर हिस्सों में कट कर लीजिए। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा लगाएंगे, इस तरीके से सूखा मैदा लगा देंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर आटा भी लगा सकते हो। इससे क्या होगा, जब हम इसको इस तरीके से रखेंगे ना तो ये एक दूसरे के साथ चिपकेंगे नहीं। तो आपको इस तरीके से सूखा आटा या फिर सूखा मैदा लगा लेना है और बस इस तरीके से बराबर पीस में करके एक दूसरे के ऊपर इसे रखते जाना है। तो जितने आठ पीस है ना तो आठ के आठ ही हमें इस तरीके से रख देने हैं।
तो ये देख सकते हो, बस इस तरीके से रख के हल्का सा इस तरीके से दबा देंगे। और अब हम यहाँ पे चाकू लेंगे, चाकू की बैक साइड में या आप चाहे तो चम्मच की बैक साइड में भी इस तरीके से हल्का सा दबा दीजिए। हल्का सा ही दबाना है, इसे कट नहीं करना है। हल्का सा दबाने से क्या होता है, ये बीच में से चिपक जाता है एक दूसरे के साथ, फिर ये खुलेंगे नहीं। अब हम इस तरीके से उठाएंगे और हाथ में रख के और ये जो है इस तरीके से घुमा देंगे इसे। तो हथेली में रख के ऊपर से इस तरीके से दबा के और बाद में हम क्या करेंगे, ऊपर की जो ये है ना आटा, तो ये हम इसके अंदर थोड़े से अंगूठे से इस तरीके से दबा देंगे। तो ये हमारा फ्लावर वाली है जो बालूशाही बनकर तैयार हो जाएगी। और ये जो इसके किनारे इस तरीके से खुले खुले लग रहे हैं, तो ये आपको पता है तेल में जाते ही एकदम खुल जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, जो मैदा हमने घोल के रखा है ना, वो हम यहाँ पे किनारे पे हल्का हल्का इस तरीके से लगा देंगे, ताकि जब हम इन्हें फ्राई करेंगे ना तो यहाँ से ये खुलेंगे नहीं, नहीं तो सारी ये मटरियाँ हैं बन जाएगी और ये खुल जाएगी, बालूशाही नहीं बनेगी। तो इस तरीके से थोड़े थोड़े जो आपको लगे ना यहाँ से ये खुल रहा है किनारे, तो आप इस तरीके से चिपका दीजिए। बस इस तरीके से मैदा लगा दोगे तो बहुत ही आसानी से ये चिपक जाएंगे जब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ज़्यादा मैदा नहीं लगाना है, बस थोड़ा सा ही लगाना है कि बस हम तेल में फ्राई करें तो ये निकले नहीं। ये देख सकते हो हमारी फ्लावर वाली है जो बालूशाही बनकर तैयार हो गई है। तो अभी ये बनी नहीं है, इस तरीके से डिज़ाइन बन गई है। तो बस इसी तरीके से बना लेंगे और इसे रखते जाएंगे। तो चलिए मैं एक आपको और बना के बताती हूँ। पहले उसी तरीके से रोटी बेल लेंगे, फिर उसके किनारों को क्लीन कर लेंगे और इस तरीके से आठ पीस में से कट कर लेंगे, ऊपर से मैदा लगा देंगे और इनको बस इस तरीके से उठाते हुए एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से रख देंगे। बहुत ही अच्छी लगती है दिखने में। इस तरीके से चाकू से थोड़ा सा दबा देंगे, ये देख सकते हो। और अब हम क्या करेंगे, इसे उठा के हाथ में रखेंगे, हथेली में इस तरीके से, और जो तीखे वाला जो किनारे हैं ना इसके, वो ऊपर रखेंगे और इस तरीके से घुमाते हुए बस इसको दो तीन चार बार ऐसे घुमाएंगे और ऊपर का जो आटा है वो इस तरीके से अंगूठे से अंदर तक दबा देंगे। और ये देखिए एकदम फ्लावर सा बन गया है। अब जो इसके किनारे दिख रहे हैं उस पर हम मैदे का घोल लगा देंगे तो ये अच्छे से चिपक जाएगा और बाद में हम इसे फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही प्यारी सी हमारी बालूशाही बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसी तरीके से मैंने है जो सारी बालूशाही है जो बना ली है। और ये देख सकते हो लगभग हमारी इतनी सारी ये बालूशाही बन गई है। तो एक केजी से ये ऊपर की बालूशाही हमारी बनकर तैयार होगी। तो चलिए इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल लिया है। तेल हमें हल्का ही गर्म लेना है। यहाँ पे थोड़ा सा पीस इस तरीके से देख सकते हो डाल के, तो हल्का ही गर्म तेल होना चाहिए। अगर तेल ज़्यादा गर्म हो गया तो एक बार गैस को है जो बंद कर दीजिए। तो बस इस तरीके से तेल में डालते जाएंगे। तो ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ी कम ही डालेंगे ताकि ये फूलेगी तो बहुत ही अच्छे से ये फूल जाए। अगर हम ज़्यादा डाल देंगे तो फिर ये अच्छे से खुल नहीं पाएगी। बस इस तरीके से धीमी धीमी आंच पे है जो पकने देंगे। आंच को बिल्कुल ही धीमी कर दीजिए। जितनी ये धीमी आंच पे पकेगी उतनी अंदर तक ही अच्छे से पकेगी। अगर आप हाई फ्लेम पे या फिर थोड़ी तेज़ आंच पे पकाएंगे तो ऊपर से तो ये पक जाएगी, अंदर से फिर आटा है जो कच्चा रह जाएगा। तो आपको इसको ना धीमी धीमी आँच पे पकाना है। ये देख सकते हो बहुत ही अच्छे है जो इसकी लेयर खुल रही है। तो इन्हें पकने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट आराम से लग जाएंगे, मगर टाइम भले लग जाए, अंदर तक अच्छे से पकनी चाहिए। इस तरीके से बीच बीच में पलटी कराते रहेंगे।
और यहाँ पे ये देख सकते हो बहुत ही अच्छे से पक गए तो लगभग इन्हें 15 से 16 मिनट हो गए पकते हुए। तो अब हम इनको निकाल लेंगे इस तरीके से गर्मा गर्म निकाल के और गुनगुनी चाशनी में डाल देंगे। तो यहाँ पे ये देख सकते हो चाशनी हमारी गुनगुनी है। अगर आपकी चाशनी ठंडी हो गई तो आप इसे हल्का सा है जो गर्म कर लीजिए और एकदम गर्म चाशनी में नहीं डालना, आपको गुनगुनी ही चाशनी में डालना है। और इस तरीके से है जो डाल देंगे और ऊपर से इसके ऊपर चाशनी डाल देंगे। तो पूरी अच्छे से ये चाशनी में डूब नहीं रही है तो आप चम्मच से इस तरीके से चाशनी डाल दीजिए। दो तीन बार ऐसे डालोगे बाद में इन्हें पलटी करा दीजिए तो अच्छे से ये जूसी हो जाएँगे। और यहाँ पे मैंने गैस को है जो बंद कर दिया है, यहाँ पे तेल हल्का ठंडा हो गया तो अब हम जो बाकी बची हुई है ना उन्हें भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और इन्हें लगभग रखे हुए है जो पंद्रह से बीस मिनट हो गए तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें निकाल लेंगे। और जो बाकी मैंने फ्राई करी है वो अच्छे से है जो फ्राई हो गए तो अब हम इस तरीके से निकाल के और बाकी जो फ्राई की है वो इस चाशनी में डाल देंगे। तो ये देख सकते हो, देखने से पता चल रहा है कि अंदर से ये कितनी ज़्यादा जूसी है, एकदम खस्ता जूसी और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनती है और दिखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में कई गुना ज़्यादा ये टेस्टी होती है। तो इस तरीके से थोड़ी सी ऊपर से गार्निश कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने पिस्ते की गार्निश कर दिया, थोड़ी सी चांदी का वर्क लगा दिया, तो इस तरीके से इसकी लुकिंग और भी अच्छी लगती है। तो चलिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर तक ये कितनी ज़्यादा जूसी है। और ये देख सकते हो ढेर सारी परतों वाली हमारी बालूशाही बनकर तैयार हो गई, एकदम जूसी रसीली हमारी बालूशाही बनी है। तो फिर देर किस बात के दोस्तों, आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताना कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। पूरी रेसिपी देखने के लिए धन्यवाद।